हेलो एंड welcome दोस्तों, मैं हूं इंजीनियर राजा और मैं आपसे सजेस्ट करता हूं कि अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस तरीके का नया नया वीडियोस पाइए आप रोज़ाना। मेरे पास काफ़ी सारा comment आया हुआ है और उस सब में एक ही बात पूछा गया है कि सर हमें दिल्ली में डीटीसी बस के लिए bus pass online कैसे अप्लाई किया जाता है, इसका एक कंप्लीट वीडियो बना के दिखलाइए। सो गाइस, मैं आज आपको इस video में डिटेल्स से दिखाने वाला हूं कि किस तरीके से आप डीटीसी बस के लिए बस पास आप ऑनलाइन कैसे अप्लाई करेंगे, वो भी आप अपने मोबाइल फ़ोन से, आप अपने लैपटॉप से घर बैठे। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं।
Shut up and sit down.
Bus pass apply करने के लिए आपको इस वेबसाइट पे आना पड़ेगा। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। पहले आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा, इसके बाद पेमेंट करना पड़ेगा। इसके बाद फाइव वर्किंग डे के अंदर अंदर में बाय पोस्ट आपके एड्रेस पे या आपका जो बस पास है वो डिलीवर कर दिया जाएगा। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए यहाँ अप्लाई now पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने ये नया टैब ओपन होकर आ जाता है। अगर आप पहले से बस पास बनवाए हुए हैं तो यस करेंगे, नहीं तो यहाँ नो करके यहाँ पे सबमिट वाले पे ओके कर देना है। जैसे ओके कीजिएगा तो आपके सामने नया ये पेज ओपन होके आ जाता है। ये आपका जो छोटा सा फॉर्म है, ये फॉर्म आपको फिलअप करना है। तो चलिए मैं स्टेप बाय स्टेप हमको आपको बता देते हैं किस तरीके से आप ये फॉर्म को फिलअप करेंगे। पहले आपको इसमें चूज करना पड़ेगा कि आपको ई बस पास चाहिए या यहाँ पे प्रिंटेड बस पास चाहिए। अगर आप ई बस पास चूज़ करते हैं तो आप ऑनलाइन ही अपने बस पास को डाउनलोड कर सकते हैं और आप उसको प्रिंट करके अपने मोबाइल में रख के उसको आप यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको प्रिंटेड बस पास चाहिए तो आप इसको चूज करेंगे प्रिंटेड बस पास। इसके बाद यहाँ पे अपना फुल नेम, यहाँ फादर नेम, या इसके बाद यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ इस कैलेंडर में से चूज कर लेना, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है तो यहाँ से जाके आपको इस इसमें से अपना डेट ऑफ बर्थ चूज कर लेना है। जैसे आप डेट ऑफ बर्थ चूज करते हैं यहाँ पे आपकी एज आ जाएगी। यहाँ पे से जेंडर आपको चूज कर लेना है, मेल फीमेल या ट्रांसजेंडर है जो भी है, इस तरीके से आपको यहाँ पे चूज कर लेना है। यहाँ पे आपको कम्युनिकेशन एड्रेस डाल देना है, जो भी एड्रेस आप इसमें डालेंगे बाय पोस्ट आपका जो बस पास है इसी एड्रेस पे आपको सेंड कर दिया जाएगा। तो आप इसमें हाउस नंबर ज़रूर डालिए, इसके बाद यहाँ सिटी नेम डालिए, यहाँ पे अपना पिन कोड डालिए। इसके बाद यहाँ पे आपको यहाँ पे रीजनल चूज कर लेना है, दिल्ली एनसीआर कहाँ से है तो आपको इसमें से चूज कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर अपना ईमेल आईडी और एक मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल देना है। यहाँ पे बस पास की आपको डिटेल देनी होगी। यहाँ से आपको बस पास टाइप कर लेना है, जनरल या कंसेशनल, हमको कंसेशनल बस पास आपको यहाँ पे चूज कर लेना है।
अब यहाँ से आप कैटेगरी चूज कर लेंगे, जैसे यहाँ पे स्टूडेंट है, इसके बाद नेशनल है, एमपी है, एमएलए है, आप किस लेवल में आते हैं उस वो आपको यहाँ से चूज कर लेना है कि आप इसमें कौन सा में आते हैं। तो आप इसमें से जो भी कैटेगरी में आते हैं वो आपको इसमें से चूज कर लेना है। अगर आप जनरल पास बनवाना चाहते हैं तो सिंपली आपको यहाँ पे जनरल चूज कर लेना है और यहाँ से अपना रूट चूज कर लेना है कि कौन सा रूट से आप bus pass bus pass जो है कौन सा रूट से आप बनवाना चाहते हैं। जैसे यहाँ पे Delhi to Gurgaon, Delhi to Ghaziabad, Delhi to Faridabad, यहाँ पे general all route, N O N O C और ए सी बस। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे ढेर सारा ऑप्शन मिल जाता है। जैसे कि मैं यहाँ से चूज़ कर लेता हूँ दिल्ली टू फरीदाबाद, तो इस तरीके से आपको यहाँ पे चूज कर लेना है। यहाँ पे चूज़ कर लेना है कि पास कौन सा डेट से चाहिए। जैसे मैं यहाँ से चूज़ कर लेता हूँ, नेक्स्ट मंथ में मैं चूज़ कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं एक फरवरी से यहाँ से चूज़ कर लेता हूँ। मंथ आपको चूज़ कर लेना है वन मंथ के लिए। तो यहाँ पर आपको देखिए इस तरीके से आपका डेट सेलेक्ट हो जाता है। इसके बाद यहाँ पर आपका अमाउंट भी आ जाता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि दिल्ली टू फरीदाबाद के लिए वन मंथ के पास बनवाने के लिए यहाँ पे आपको अट्ठारह सौ रुपये का पेमेंट करना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे आपको एक फ़ोटो अपलोड करनी पड़ेगी। यहाँ पे सेल्फी या फुल फ़ोटो आपको अपलोड नहीं करना पड़ेगा, नहीं करना है। यहाँ पर देख रहे हैं कि आपको एकदम साधारण में आपको फ़ोटो आपको यहाँ पे अपलोड करना है। तो फ़ोटो अपलोड करने के लिए चूज फाइल पर क्लिक करेंगे। जहाँ भी फ़ोटो है फ़ोटो को सेलेक्ट करके आपको इसमें ओपन कर लेना है। जहाँ भी फ़ोटो है फ़ोटो को आप हाफ फ़ोटो लेंगे, पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो लेंगे, फ़ोटो को लेके यहाँ से सेलेक्ट करके यहाँ पे आपको ओपन कर लेना है। जैसे देखिए यहाँ पे फ़ोटो इस तरीके से आपका होना चाहिए। फ़ोटो को सेलेक्ट करेंगे, इस तरीके से ओपन करेंगे, देखिए ये फ़ोटो आपका यहाँ पे इस तरीके से आ जाएगा। ये कैप्चा है, आपको इसमें कैप्चा डालना है और आपको इस तरीके से पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो अपलोड कर देना है। यहाँ पर देख रहे हैं कि आपका फ़ोटो का साइज़ भी है जो ट्वेंटी के बी से लेके फिफ्टी के बी के बीच में होना चाहिए। इसके बाद ये कैप्चा डाल के यहाँ पर हम सबमिट करते हैं। कैप्चा कैपिटल में है तो कैपिटल में, स्मॉल में है तो स्मॉल में आपको रखना है। अगर कैप्चा समझ में नहीं आता है तो कैप्चा को यहाँ से जाके इसको इस तरह से रिफ्रेश भी कर सकते हैं। आपके सामने इस तरीके से पूरे डिटेल आ जाएगी। यहाँ पे आप अपने पूरे डिटेल, डिटेल को एक बार देख ले सकते हैं। अगर लग रहा है कि इसमें कुछ गलत है तो यहाँ से बैक जाके आप इसको करेक्शन कर सकते हैं। अगर लग रहा है सब कुछ सही है तो यहाँ के डिक्लेरेशन को एक्सेप्ट करेंगे। एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पे आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा। ओटीपी डाल के आपको यहाँ पे सबमिट करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको पेमेंट करना होगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे हम जो है बस पास जो का चार्ज अप्लाई किए थे वो यहाँ पे आप बस पास जो है पोस्टल डिलीवरी चार्ज आपको यहाँ पे छप्पन रुपया देना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम जैसे प्रिंटेड बस पास जो अप्लाई किए थे तो इसीलिए हमको यहाँ डिलीवरी चार्ज भी यहाँ पे देना होगा। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं छप्पन रुपया। इसके बाद पे नाउ पे ओके करेंगे। ओके करते ही यहाँ पे आपके सामने जो है गेटवे का पेमेंट गेटवे का ऑप्शन आ जाता है। अगर आपके सामने आ जाता है your connection is not provided, इस तरीके से कुछ लिखा हुआ आ जाता है तो यहाँ पे आप एडवांस वाले पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देख रहे हैं प्रोसीड टू दिल्ली। यहाँ पर कंटिन्यू पहले ओके करेंगे। इस तरीके से जैसे ओके करते हैं तो आपके सामने ये पेमेंट गेटवे का ऑप्शन यहाँ पे देखिए ओपन होके आ जाता है। इसके बाद यहाँ पे आपको सबमिट कर देना है। जैसे इस पर सबमिट करते हैं तो आपको जो डायरेक्ट आप जो पेमेंट गेटवे है वहाँ पे आपको ये डिलीवर कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर देख रहे हैं debit card, credit card, internet banking और भीम यूपीआई से यहाँ पे आप पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे एक बार पेमेंट हो जाने के बाद बस पास आपके एड्रेस पे डिलीवरी कर दिया जाएगा बाय पोस्ट। अगर आपने प्रिंटेड वाला ऑप्शन चूज किया था, अगर आप ई बस पास चूज किया था तो आप अपने बस पास यहीं से उसको डाउनलोड कर सकते हैं। ऑनलाइन बस पास डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे ई गेट बस पास पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक कीजिएगा आपके सामने यहाँ से यहाँ पे ऑप्शन ओपन होके आ जाता है। यहाँ पे आपको ई बस पास का नंबर डालना पड़ेगा, यहाँ पर मोबाइल नंबर, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डाल के यहाँ सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे। तो आप ओटीपी डाल के सबमिट करेंगे तो आप यहीं से अपने बस पास को डाउनलोड कर सकते हैं। सो इस तरीके से आप सो इस तरीके से आप DTC bus pass के लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं अपने मोबाइल से, अपने लैपटॉप से। तो गाइस अभी तक आपने मेरे वीडियो को लाइक नहीं किए हैं, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि मैं इस तरीके का नया नया वीडियोस में पर डे अपलोड करते रहता हूँ।